दोस्तों, बिहार में सिविल कोर्ट की बम्पर पदों पर भर्ती आई है और बम्पर पदों के लिए फॉर्म भराना शुरू हो गया है। आप देखिएगा दोस्तों तो इसमें फॉर्म भरने की जो प्रक्रिया है सबसे जटिल है और आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया बताने वाले हैं, जिससे आप कोई गलती नहीं कीजिएगा। अगर आप एक भी गलती कर दीजिएगा तो फिर फाइनल सिलेक्शन से आप वंचित भी हो सकते हैं। तो चलिए मोबाइल से कैसे step by step form fill up करना है पूरी प्रक्रिया आप लोगों को बताने वाले हैं और आप आसानी से फॉर्म इस तरह से भर लीजिएगा। खास करके इसमें payment का प्रोसेस जो है बहुत ही डिफिकल्ट दिया गया है, तो कैसे क्या आपको क्या चूज करना है सभी चीज़ों के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। अभी दोस्तों सिविल कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पर आइएगा तो वहाँ पर एक लिंक दिया हुआ है, पीडीएफ डाउनलोड होगा और उसमें एक लिंक दिया हुआ है। यहाँ पर देखिएगा DC pre recruitment dot in और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट सेशन जज पटना। तो यहाँ पर इस वेबसाइट के माध्यम से फॉर्म फिलअप होगा, नया वेबसाइट बनाया गया है। वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर पहला रजिस्ट्रेशन एंड लॉगिन सेक्शन है, जिसमें आप रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं तो लॉगिन कीजिएगा, न्यू रजिस्ट्रेशन करना है। और अगर आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर यानी अगर आप भूल गए हैं तो यहाँ पर mobile number, date of birth से आप प्राप्त कर सकते हैं। फॉर्म भरने की जो प्रक्रिया है दोस्तों, सबसे पहला चरण है रजिस्ट्रेशन। तो रजिस्ट्रेशन करते इसमें आपको basic details, mobile number, email ID, ये सब चीज़ें देना पड़ेगा। इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड प्राप्त होगा, पासवर्ड छः डिजिट का है। इसके बाद फिर से लॉगिन कीजिएगा। तो लॉगिन करने के बाद आपको फॉर्म फिलअप करना और यहाँ पर कहा गया है नाम, date of birth, mobile number, email address में किसी भी प्रकार का कोई सावधानी से फिलअप करना और इसमें किसी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं होगा अगर आप गलती कर देते हैं तो। यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक दिया हो, यहाँ पर विज्ञापन है, चार तरह की भर्ती आई है, फॉर्म कैसे भरना है इसके बारे में बताया गया, payment कैसे करना है इसके बारे में बताया गया है। और डेट देखिएगा तो 20 अक्टूबर लास्ट डेट है, आज से फॉर्म भराना शुरू हो गया है। अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर है, ईमेल आईडी है, इस पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं और सूचना प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला चरण रजिस्ट्रेशन है, तो यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिएगा तो यहाँ पर आपसे डिटेल्स मांगा जाएगा। जैसे यहाँ पर सबसे पहला चीज़ पूछा जा रहा है कि आप किस पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखिएगा चार तरह का पोस्ट है, clerk, stenographer, court reader, deposition writer और peon ऑर्डरली। तो यहाँ पर आप मान लीजिए peon के लिए ही भरना चाहते हैं या फिर clerk के लिए, तो clerk यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिएगा। और दोस्तों फॉर्म भरने से भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको बेहतर तैयारी करना है, तैयारी कीजिएगा तभी सिलेक्शन हो पाएगा। आप देखिएगा तो इसमें 3300 प्लस सीट है, तो इतना अधिक सीटों पर भर्ती ऑफिस वाला जॉब का कभी भी नहीं दिया जाता है। और अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे एप्लीकेशन Success Planet से जुड़ जाइए, जिस पर संपूर्ण तैयारी दोस्तों शुरू हो गया है। और यहाँ पर आप देखिएगा तो ये जो कोर्स है ग्रुप डी के लिए भी है और clerk पोस्ट के लिए भी है, तो दोनों का प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस सेम ही है, तो आप बेहतरीन तैयारी करके आसानी से सिलेक्शन प्राप्त कर सकते हैं। साथ में आप लोगों को पंद्रह साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिल जाएगा, सभी विषय मैथ, हिंदी, इंग्लिश, जीके की संपूर्ण तैयारी करवाएंगे। और अगर आप स्टेनोग्राफर, डिपोजिशन राइटर के लिए भी फॉर्म भर रहे हैं तो इसके लिए भी ये कोर्स उपयोगी है। तो जाइए फटाफट आप सभी एप्लीकेशन से जुड़ करके संपूर्ण तैयारी करना शुरू कर दीजिए।
यहाँ पर पोस्ट सेलेक्ट कर ली है clerk. अब यहाँ पर पूछा जा रहा है नेम ऑफ the candidate. यहाँ पर देखिएगा तो कहा यह गया है आप अपने नाम में श्री श्रीमती मिस्टर मिस्टर मिसेज ये सब आपको चीज़ें नहीं लगाना है, सिर्फ अपना नाम लिखना है। और नाम जो है टेंथ सर्टिफिकेट या मार्कशीट पर जो भी स्पेलिंग दिया हो वही हूबहू इसमें आप फिलअप कीजिएगा। अगर नाम में कहीं स्पेस है तो स्पेस जिस तरह से वैसा ही हूबहू आपको देना है। ये हो गया। इसके बाद फिर से कंफर्म नाम कहा गया है। इसके बाद फादर्स नेम, फादर्स नेम में भी श्री श्रीमती ये सब चीज़ें आपको नहीं लगाना है। मदर्स नेम यहाँ पर फिलअप कीजिएगा। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ में क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो फॉर्मेट है दोस्तों, जैसे देखिए यहाँ पर एक सितंबर 2004 सेलेक्ट किए तो यहाँ पर देखिएगा नौ एक दो हज़ार चार आ गया, आना चाहिए था एक नौ दो हज़ार चार। तो इसको लेकर आप कन्फ्यूजन में मत रहिएगा कि गलत फिलअप हो गया, यहाँ से बस आपको सही फिलअप करना है। जैसे यहाँ पर अगर आपका डेट ऑफ बर्थ अगस्त में ही है तो एक अगस्त 2004, यहाँ पर देखिएगा आठ एक आ रहा है फॉर्मेट, तो इसको लेकर आपको चिंतित नहीं होना, यहाँ पर फॉर्मेट ही ऐसा दिया गया है। लेकिन आप अगस्त महीना सही से सिलेक्ट कीजिएगा, अगर फरवरी है फरवरी के जगह पर आप दूसरा महीना नहीं सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर हो गया जेंडर पूछा जा रहा है, तो मेल फीमेल यहाँ से चूज कर लीजिए, नेशनलिटी इंडियन, और यहाँ पर पूछा जा रहा है अगर आप विवाहित अविवाहित क्या है तो यहाँ पर जो भी है यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा। ईमेल आईडी इसमें दीजिए, फिर से कंफर्म ईमेल आईडी कहा गया है, मोबाइल नंबर कहा गया, फिर से कंफर्म मोबाइल नंबर, क्योंकि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ही आपका मेन चीज़ यहाँ पर हुआ, नाम डेट ऑफ बर्थ। तो ये सब चीज़ें में गलती बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद पूछा जा रहा are you permanent resident of Bihar, तो यहाँ पर यह सेलेक्ट कीजिएगा। कैटेगरी में यहाँ पर जो भी कैटेगरी से आते हैं कैटेगरी अपना सेलेक्ट कीजिएगा। तो ये चीज़ें हो गया। इसके बाद आइडेंटिटी प्रूफ यहाँ पर मांगा जा रहा है, तो आइडेंटिटी प्रूफ में आप Aadhaar card, voter ID card, PAN card जो भी कैटेगरी साथ यहाँ पर है कार्ड सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद हो गया यहाँ पर आईडी प्रूफ का नंबर देना है। यहाँ पर पूछा जा रहा है आप अपना पहचान चिन्ह, तो पहचान चिन्ह जो भी है चेहरे पर या फिर कहीं कट का निशान है, तिल का निशान है, ये चीज़ें आपको देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा पूछा जा रहा है डिसेबिलिटी, यानी आप दिव्यांग है तो यस सिलेक्ट कीजिएगा। और यहाँ पर फिर पूछा जाएगा किस तरह का है, नहीं है तो नो सेलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद पूछा जा रहा है एक्स सर्विसमैन, अगर आप हैं तो यस सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं है तो नो ही। एक्स सर्विसमैन यानी भूतपूर्व सैनिक। फ्रीडम फाइटर के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो अगर आप फ्रीडम फाइटर है तो यस सेलेक्ट कीजिएगा, नहीं तो नो सेलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या बिहार सरकार के अंतर्गत जॉब में है, अगर है तो यस सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो नो। इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आपके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल केसेज ये सब हुआ है, तो अगर हुआ है तो यहाँ पर यस सेलेक्ट कीजिएगा। फिर यहाँ पर एफ I R का नंबर ये सब चीज़ें देना पड़ेगा, तो यहाँ पर आप सावधानी से नो फिलअप कीजिएगा, फिर नहीं तो बाद में आपको दिक्कत होगा। फिर यहाँ पर एक डिक्लेरेशन और यहाँ पर नीचे में सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस सबमिट पर क्लिक कीजिए, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको इस तरह से रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त होगा, तो यहाँ से आप देख लीजिए।
रजिस्ट्रेशन सक्सेस होने के बाद यहाँ पर देखिएगा रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड, यही रजिस्ट्रेशन नंबर है, वन डबल जीरो से शुरू है और इस तरह से आपको मिलेगा एट वन जीरो सिक्स इस तरह से। पासवर्ड में यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर टू थ्री है, ये छः डिजिट का पासवर्ड है, तो छः डिजिट का एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से पासवर्ड मिलेगा। अब यहाँ पर पोस्ट का नाम देख सकते हैं, अपना नाम सब कुछ यहाँ पर चेक कर लीजिए, जो भी आप डिटेल्स दिए हैं, डेट ऑफ बर्थ दिए हैं, सभी चीज़ें यहाँ पर आ जाएगा। तो सभी चीज़ें को आप यहाँ से चेक कर लीजिए और यहाँ पर प्रिंट भी आप निकाल सकते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है। और इसके बाद आपको मेक payment पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद payment आपको करना पड़ेगा। तो payment के लिए जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तब इस तरह से आएगा। तो payment के बारे में आप सावधानी से देख लीजिए, क्योंकि इसमें आपको किसी प्रकार का गलती नहीं करना है। यहाँ से क्या होगा दोस्तों, ऑनलाइन एसबीआई का पोर्टल आ जाएगा। इसमें क्या हुआ है कि आपको मैनुअली रूप से payment करना है। पहले आप देखिएगा जो भी भर्ती का आता है वहाँ से डायरेक्ट payment गेटवे आ जाता है और payment कर दीजिए, फिर आपका फॉर्म सक्सेस हो गया। लेकिन इसमें क्या है कि मैनुअली रूप से ऑनलाइन एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से payment कीजिए, फिर अपना ट्रांजैक्शन आईडी दे करके सबमिट कीजिए, फिर आगे की प्रक्रिया होगा। तो चलिए यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर पूछा जा रहा है किस स्टेट से है, तो यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं, बिहार हो गया। इसके बाद पूछा जा रहा है इंस्टीट्यूट किस टाइप का है, तो ये रिक्रूटमेंट भर्ती के लिए दो चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बिहार और रिक्रूटमेंट। इसके बाद गो पर सिलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर, चलिए यहाँ पर फिर से सबमिट कर लेते हैं, बहुत पहले का खुला हुआ था इस कारण से। तो यहाँ पर ऑनलाइन एसबीआई का आ गया पोर्टल और यहाँ पर I have read confirmation पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए इस तरह से आएगा। यहाँ पर अपना राज्य बिहार सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर बिहार सेलेक्ट कीजिएगा। इसके बाद पूछा जा रहा है तो रिक्रूटमेंट भर्ती प्रक्रिया यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद फिर से यहाँ पर आपको चूज करना पड़ेगा कि आप किसके लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। तो यहाँ पर सिलेक्ट रिक्रूटमेंट में देखिएगा तो यहाँ पर एक ही अभी है सिर्फ भर्ती प्रक्रिया से रिलेटेड। यहाँ पर देखिए कन्वेनर सेंट्रलाइज्ड, बाद में हो सकता है कि और किसी भर्ती के लिए फॉर्म आए तो यहाँ पर रहे, अभी सिर्फ एक ही ऑप्शन है। तो यहाँ पर सबमिट कीजिए और सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपको सावधानी पूर्वक देख लेना। यहाँ पर देखिएगा पटना डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आ गया है, ये लोगो रहेगा और यहाँ पर रहेगा सिविल कोर्ट पटना बिहार यहाँ पर है। तो आप जो आप payment कर रहे हैं तो ये सिविल कोर्ट पटना को प्राप्त होगा, ये कंफर्म जरूर चेक कर लीजिएगा आप payment करने से पहले। यहाँ पर कैटेगरी के बारे में पूछा जा रहा है तो एग्जामिनेशन फी यहाँ पर सिलेक्ट है पहले से। एक सेकेंड, थोड़ा टाइम लग रहा है। यहाँ पर एग्जामिनेशन फी आप सिलेक्ट कर लीजिएगा।
यहाँ पर एग्जामिनेशन फ़ीस इस तरह से सेलेक्ट कीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आगे आप डिटेल्स आपको फिलअप करना है, तो डिटेल्स के बारे में देख लीजिए। यहाँ पर पूछा जा रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर वन डबल जीरो से शुरू है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दीजिएगा। यहाँ पर पोस्ट पूछा जा रहा है किस पोस्ट के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं, तो यहाँ पर पोस्ट सेलेक्ट कर लीजिए। तो शुरू में clerk सेलेक्ट किए थे, clerk यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर जेंडर पूछा जा रहा है, तो यहाँ से इस तरह से सिलेक्ट कर लीजिए। कैंडिडेट नेम, अपना नाम यहाँ पर हूबहू दीजिएगा जो फॉर्म भरते समय दिया है। मोबाइल नंबर वही दीजिएगा जो फॉर्म में दिया है, अलग मोबाइल नंबर बिल्कुल मत दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर अब आपको ध्यान देने वाली बात है, अभी क्या हुआ है कि फॉर्म भरते समय आप clerk सेलेक्ट किए हैं तो clerk यहाँ पर आठ सौ रुपये सेलेक्ट कीजिएगा। बाकी जितना है सभी में स्टार लगा हो, यानी ज़रूरी रूप से आपको भरना पड़ेगा, तो बाकी सभी में जीरो कर दीजिए, भरना आपको सभी को पड़ेगा। तो यहाँ पर आठ सौ अगर करेंगे तो फिर सोलह सौ रुपये का payment देना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जीरो हो गया, जीरो सभी को आपको जीरो करना। आप देख सकते हैं कितना जटिल प्रक्रिया फॉर्म भरने का। इस तरह से किसी भी फॉर्म में नहीं दिया जाता है, आसान प्रक्रिया अपनाया जाता है जिससे स्टूडेंट को किसी प्रकार का दिक्कत ना हो। अब यहाँ पर आप समझ लीजिए, कैंडिडेट नेम, मोबाइल नंबर, ये सब चीज़ें तो आप फिलअप कर दीजिएगा। अब अगर आप दोस्तों peon पोस्ट के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना है, clerk वाले में जीरो रुपया सेलेक्ट कर देना है, यानी clerk के लिए आप payment नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर नीचे में peon में आ जाइएगा और यहाँ पर देखिएगा आप तो peon के लिए छः सौ रुपये है। तो अगर आप general E W S B C B C से आते हैं तो छः सौ सेलेक्ट कीजिए, अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो फिर यहाँ पर तीन सौ रुपये सेलेक्ट कर दीजिए और इसमें क्या करेंगे, जीरो सेलेक्ट कर देंगे। यानी आप ये समझिए अपना कैटेगरी जरूर ध्यान रखिएगा, पोस्ट ध्यान रखिएगा। उस पोस्ट और कैटेगरी के लिए आपको रुपया सेलेक्ट करना है तीन सौ, छः सौ, आठ सौ जो भी है, बाकी सभी में आपको जीरो सेलेक्ट करना है। ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो चलिए यहाँ पर जीरो कर देते हैं और clerk वाला में, clerk वाला में यहाँ पर clerk शुरू में है, clerk पोस्ट सेलेक्ट किए हैं तो इस कारण से clerk में क्या करेंगे, आठ सौ रुपये यहाँ पर सिलेक्ट है। अब हमें बाकी में जीरो हो गया, एक में है। इसके बाद फिर से यहाँ पर आपको नाम, date of birth, mobile number, email ID देना, ये सब चीज़ें वही दीजिएगा जो फॉर्म भरते इसमें आप दिए हैं। यहाँ पर नीचे में कैप्चा है, सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने के बाद फिर payment करने का ऑप्शन आएगा। payment आप किसी भी माध्यम से यूपीआई से भी कर सकते हैं। payment जैसे ही सक्सेस होगा इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर इस तरह से प्राप्त होगा। यहाँ पर आप देखिएगा ये हो गया। payment सक्सेस होने के बाद यहाँ पर डेट आ जाएगा और यहाँ पर S B I collect reference number D U से शुरू रहेगा। डी यू इस तरह से आठ से दस डिजिट का रहेगा। यही आपका ट्रांजैक्शन आईडी हो गया। और ये ट्रांजैक्शन आईडी आप किसी को मत दीजिएगा जब तक आप अपना सबमिट नहीं कर लीजिएगा फॉर्म तब तक, क्योंकि इसी ट्रांजैक्शन आईडी से आपका आठ सौ रुपये या छः सौ रुपया जो भी रहेगा payment हुआ रहेगा। इस तरह से अब आपको आ जाना है और फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको क्या होगा कि यहाँ पर आ जाएगा payment का डिटेल्स देने के लिए। तो इसमें मोड ऑफ payment में ऑनलाइन दे दीजिए। अमाउंट अगर आप तीन सौ रुपये जिस कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप भरे हैं, आठ सौ रुपये, छः सौ रुपये जो भी है, यहाँ पर अपना रुपया दे दीजिए। ट्रांजैक्शन डेट दे दीजिए, जैसे आज बीस तारीख को किए हैं तो बीस तारीख देंगे यहाँ से। ट्रांजैक्शन आईडी, ट्रांजैक्शन आईडी जो शुरू है दोस्तों डी यू से शुरू है, तो वही आईडी आपको कॉपी करके दे देना या हूबहू फिलअप कर दीजिएगा।
इसके बाद सबमिट कीजिएगा, आपका payment सक्सेस हो गया। payment तो सक्सेस हो गया। अब जैसे ही आगे बढ़िएगा तो इसके बाद पर्सनल डिटेल्स सब फिलअप होने के लिए आ जाएगा। रजिस्ट्रेशन हो गया, payment हो गया, पर्सनल डिटेल्स में एड्रेस आपको फिलअप करना है और यहाँ पर अपना पिन कोड, स्टेट का नाम दीजिए। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो यहाँ पर यह सेलेक्ट कर दीजिएगा, हूबहू फिलअप हो जाएगा। अब इसके बाद आगे बढ़ने के बाद अब क्वालिफिकेशन डिटेल्स है, ये चीज़ें आपको अच्छे से समझना है। यहाँ पर एजुकेशनल डिटेल्स में देखिएगा तो टेंथ का मांगा जा रहा है, नेम ऑफ स्कूल, स्कूल का नाम दीजिएगा, मार्कशीट पर देख लीजिएगा, वही स्पेलिंग फिलअप कीजिएगा। अगर आप बिहार से हैं तो Bihar school examination board Patna दीजिएगा। इसके बाद पासिंग ईयर में तो अगर आप 2010-15 जब भी पास हुए हैं पासिंग ईयर दीजिएगा। इसके बाद आपको कितना मार्क्स प्राप्त हुआ है, अगर आपको 300 350 जो भी मार्क्स मिला है और मैक्सिमम मार्क्स, तो सभी विषय का मार्क्स, जैसे अभी बिहार बोर्ड में क्या चल रहा है कि 500 का एग्जाम होता है, उसमें से अगर आपको 300 350 जो भी मार्क्स आए अपना मार्क्स दीजिए। इसके बाद परसेंटेज यहाँ पर आपको देना है, परसेंटेज ऐसे कैलकुलेट होकर आ जाएगा। और डिवीजन में तो फर्स्ट सेकंड थर्ड डिवीजन है, जो भी डिवीजन है डिवीजन दीजिए। और यहाँ पर देखिएगा तो ये सी जी पी ए ज़रूरी नहीं है, ये है C B S E board वालों के लिए। C B S E board में ग्रेड इस तरह से रहता है, सी जी पी ए रहता है। और यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर भी देना पड़ेगा। तो अगर आपके पास टेंथ का मूल प्रमाण पत्र है तो मूल प्रमाण पत्र से ही सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर दीजिए। मूल प्रमाण पत्र से आपको हूबहू फिलअप कर देना है अपना सर्टिफिकेट नंबर। ये कहाँ पर होगा, आप अपने मूल प्रमाण पत्र में ऊपर में देखिएगा एक नंबर दिया हुआ रहेगा छः से सात डिजिट का, वही नंबर आपका सर्टिफिकेट नंबर है। सेम चीज़ यहाँ पर बारहवीं में भी इसी तरह से फिलअप करना है। इसके बाद ग्रेजुएशन में तो यहाँ पर name of the degree, degree का यहाँ पर आपको नाम देना है, B A, B S C, B com जो भी डिग्री है यहाँ पर ऑनर्स पेपर के साथ यहाँ पर दे दीजिएगा, बी ए पॉलिटिकल साइंस इस तरह से आप दे दीजिएगा। तो ये हो गया यहाँ पर डिग्री। और नेम ऑफ डिग्री में यहाँ पर आप बी ए बी एस सी सीधा सा दीजिए, वही बेहतर रहेगा। ऑनर्स पेपर का नाम नहीं भी दीजिएगा, ठीक है। नेम ऑफ कॉलेज में कॉलेज का नाम दीजिएगा और विश्वविद्यालय का नाम दीजिएगा, यहाँ पर स्ट्रीम का नाम यहाँ पर दीजिएगा जो भी है। पासिंग ईयर तो जब आप पास किए हैं पासिंग ईयर का नाम दीजिएगा। ऑब्टेन्ड मार्क्स, कितना मार्क्स आया है और मैक्सिमम मार्क्स कितना है, परसेंटेज इस तरह से आ जाएगा। ये हो गया। अब आगे का देखिए, आगे और चीज़ें यहाँ पर मांगा जा रहा है। आप देखिएगा तो सबसे जटिल प्रक्रिया है दोस्तों इसका फॉर्म भरना। इसके बाद देखिएगा अगर आपके पास कोई अन्य डिग्री है, अन्य डिग्री यानी M A, M S C, M Com, P G level का कोई भी डिग्री है तो ये सब डिटेल्स आप दीजिए, नहीं है तो ये ज़रूरी नहीं है। फॉर्म जो है ग्रेजुएट लेवल पर है, clerk पोस्ट, और इसके बाद ग्रुप डी का जो पोस्ट है दसवीं लेवल पर, तो उसमें दसवीं तक का ही मांगा जाएगा। अब यहाँ पर details of computer knowledge, computer knowledge भी मांगा जा रहा है क्योंकि विज्ञापन में लिखा हुआ है कि कंप्यूटर का आपके पास ज्ञान होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी डिग्री है कोर्स का नाम दीजिए, इसके बाद नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन का नाम दीजिए, ईयर दीजिए और सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर आपको देना पड़ेगा। तभी बिना कंप्यूटर का आप फॉर्म नहीं भर सकते। यहाँ पर देखिएगा स्टार लगा हुआ है, एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन कोई है तो यहाँ पर दीजिए। और यहाँ पर ये होगा कि तीन महीने छः महीने का है तो दे सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ है या विज्ञापन में ये नहीं लिखा हुआ है कि छः महीने का चाहिए या फिर तीन महीने का चाहिए या एक साल का चाहिए।
यानी कंप्यूटर से रिलेटेड आपके पास कोई डिग्री होना चाहिए, यानी आपको कंप्यूटर का ज्ञान है, चलाना आता है। इसके बाद यहाँ पर हो गया, आप बिहार सरकार के अंतर्गत जॉब में है तो यहाँ पर यह सेलेक्ट कीजिएगा, फिर आपको जॉब से रिलेटेड डिटेल्स देना पड़ेगा एनओसी से संबंधित। यहाँ पर गवर्नमेंट और पब्लिक, तो कोई भी जॉब में है तो जॉब वालों को एनओसी से रिलेटेड जानकारी देना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पर मांगा जा रहा है। तो यह सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो नो आप सेलेक्ट कीजिए और सबमिट कीजिए। तो सबमिट करने के बाद दोस्तों आपका एजुकेशनल डिटेल सबमिट हो गया। इसके बाद आपको फोटो सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा, साथ ही डिक्लेरेशन भी अपलोड करना पड़ेगा। विज्ञापन में दिया हुआ है, वहाँ से डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। मैं तद द्वारा घोषणा करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी सही है, वही चीज़ें को आपको अपने राइटिंग में लिखना पड़ेगा। लिख करके फिर अपलोड कीजिए। अपलोड करने के बाद सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपका फॉर्म फिलअप हो गया और आपको प्रिंट निकाल करके रख लेना है। तो इस तरह से दोस्तों आपको सबसे जटिल प्रक्रिया का फॉर्म भरना है। खास करके payment में आप जो भी डिटेल्स दिए हो वही फिर से चीज़ें फिलअप करना पड़ेगा। नाम, date of birth, mobile number, वही सब कुछ दीजिएगा और सही तरीके से फिलअप कीजिएगा, फिर आपको ट्रांजैक्शन आईडी प्राप्त होगा। तो इसमें क्या है कि मैनुअली रूप से आपको वेरीफाई करवाना पड़ेगा payment का कि आप payment कर दिए, आपका ये ट्रांजैक्शन आईडी है, फिर से सबमिट कीजिएगा, आपका फॉर्म फिलअप होगा। तो इस तरह से आपको इसका फॉर्म भरना है और आप बेहतर तैयारी के लिए दोस्तों फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, क्योंकि इसकी परीक्षा जो है बहुत जल्द ली जाएगी। फॉर्म के लिए देखिएगा यहाँ पर 20 अक्टूबर तक डेट है और दिसंबर लास्ट नहीं तो जनवरी में हर हाल में इसकी परीक्षा ले ली जाएगी। तो आपके पास लगभग तीन महीने का समय है, तो संपूर्ण तैयारी आपको करना पड़ेगा जिससे आपका रिजल्ट हो जाए। जाइए फटाफट एप्लीकेशन पर जुड़ करके, बहुत ही कम प्राइस पर clerk एवं ग्रुप डी पोस्ट का कोर्स शुरू हो गया है। संपूर्ण तैयारी के लिए आप सभी फटाफट ज्वाइन कर लीजिए।